Hi guys, welcome to my channel once again. So friends, market में अब ओप्पो कंपनी भी अपने लो प्राइस 5G smartphone को लगातार उतार रही है। जी हां दोस्तों, ओप्पो कंपनी एक बार फिर से अपना एक और नया लो प्राइस 5G smartphone लेकर आ रही है। जी हां दोस्तों, अब की बार ओप्पो कंपनी अपने नए smartphone Oppo A56 5G smartphone को लेकर आ रही है, जो कि दोस्तों कंपनी का एक बढ़िया स्मार्टफोन होने वाला है। और दोस्तों इस स्मार्टफोन का लुक और इसका डिजाइन भी बढ़िया होने वाला है, जो कि दोस्तों आप वीडियो में देख सकते हैं। तो दोस्तों अभी स्मार्टफोन को लेकर लगभग सभी कंफर्म Specifications सामने आ चुकी है और स्मार्टफोन की ऑफिशियली डिटेल भी कंपनी ने शेयर कर दी है। सो फ्रेंड्स, आज की इस video में हम इसी स्मार्टफोन की फुल Specification, इसके फीचर्स, इसके प्राइस और इसकी लॉन्चिंग डेट आदि के बारे में बात करने जा रहे हैं। तो दोस्तों यदि आप एक ओप्पो कंपनी के लो प्राइस 5G smartphone का वेट कर रहे हैं तो दोस्तों बने रहिए आप इस video में एंड तक, और यदि आपको video पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों video शुरू करते हैं। दोस्तों video की शुरुआत करेंगे इस स्मार्टफोन के लुक और इसके डिजाइन के साथ। तो दोस्तों स्मार्टफोन के अंदर आपको वाटर ड्रॉप नॉच डिस्प्ले देखने को मिलेगी और दोस्तों इस स्मार्टफोन के बैक पैनल के ऊपर आपको ड्यूअल रियर कैमरा सेंसर देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों लुक और डिजाइन के मामले में स्मार्टफोन बढ़िया है। बाकी दोस्तों अगर स्मार्टफोन के फीचर्स के बारे में बात की जाए तो दोस्तों स्मार्टफोन के अंदर आपको कंपनी छह पॉइंट बावन इंच की H D I P S L C D display देने वाली है, जो कि सोलह सौ गुना सात सौ बीस पिक्सल के रेजोल्यूशन के साथ आएगी और इसका एस्पेक्ट रेशियो बीस अनुपात नौ होगा। और इसकी कॉर्नर के ऊपर आपको गोरिल्ला ग्लास का प्रोटेक्शन देखने को मिल जाएगा और इसके अंदर आपको नाइनटीन हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का भी सपोर्ट मिलेगा। तो दोस्तों डिस्प्ले के मामले में स्मार्टफोन बढ़िया है, इसके अंदर आपको फुल साइज की बड़ी डिस्प्ले देखने को मिल जाएगी। हालांकि दोस्तों स्मार्टफोन के अंदर आपको फुल एचडी पैनल देखने को नहीं मिलेगा। और दोस्तों अगर बात की जाए स्मार्टफोन के वेरिएंट के बारे में तो दोस्तों ओप्पो कंपनी इस स्मार्टफोन को मार्केट में चार जीबी और छह जीबी रैम के साथ उतारने वाली है, जिसके साथ आपको एक सौ अट्ठाईस जीबी का इंटरनल स्टोरेज देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों मार्केट में स्मार्टफोन को कंपनी दो वेरिएंट में उतारेगी और इसके अंदर आपको माइक्रो एसडी कार्ड का भी स्लॉट मिल जाएगा। कैमरा सेंसर के बारे में बात की जाए तो दोस्तों स्मार्टफोन के बैक पैनल के ऊपर आपको company dual rear camera sensor provide कराने वाली है, जिसमें आपको तेरह मेगापिक्सल और दो मेगापिक्सल का रियर कैमरा और आठ मेगापिक्सल का फ्रंट सेल्फी कैमरा देखने को मिलेगा। तो दोस्तों कैमरा के मामले में स्मार्टफोन ठीक ठाक रहने वाला है। इसके अंदर आपको रियर कैमरा सेंसर तेरह मेगापिक्सल का देखने को मिलेगा, जिससे आप ठीक ठाक पिक्चर्स को कैप्चर कर पाएंगे। लेकिन दोस्तों आज के टाइम के अनुसार स्मार्टफोन के अंदर आपको इतने ज्यादा बढ़िया कैमरा सेंसर भी देखने को नहीं मिल रहे। और दोस्तों अगर इसके प्रोसेसर के बारे में बात की जाए तो दोस्तों ओप्पो कंपनी अपने इस नए स्मार्टफोन के अंदर आपको मीडियाटेक का चिपसेट प्रोवाइड कराने वाली है। जी हाँ दोस्तों, इस स्मार्टफोन के अंदर आपको कंपनी ओक्टा कोर प्रोसेसर के साथ मीडियाटेक डायमेंसिटी 700 का चिपसेट प्रोवाइड कराने वाली है और यह मोबाइल एंड्रॉइड 11 ऑपरेटिंग सिस्टम के ऊपर काम करेगा। और ग्राफिक के लिए इस मोबाइल के अंदर आपको माली जी 57 का जीपीयू देखने को मिलेगा। तो दोस्तों प्रोसेसर के मामले में स्मार्टफोन बढ़िया है। इसके अंदर आपको मीडियाटेक का लेटेस्ट 5G chipset देखने को मिल जाएगा, जो कि आपको बढ़िया परफॉर्मेंस देने वाला है। और दोस्तों अगर इसकी बैटरी के बारे में बात की जाए तो दोस्तों इस स्मार्टफोन के अंदर आपको कंपनी 10 वाट के फास्ट चार्जिंग सपोर्ट वाली पाँच हजार एम एच की पावरफुल बैटरी भी प्रोवाइड कराने वाली है। तो दोस्तों इस स्मार्टफोन के अंदर आपको बैटरी पावरफुल देखने को मिलेगी, हालांकि इसके अंदर आपको फास्ट चार्जर इतना बढ़िया देखने को नहीं मिलता। तो दोस्तों कुल मिलाकर देखा जाए तो दोस्तों ये स्मार्टफोन कंपनी का एक बढ़िया और अच्छा लो प्राइस स्मार्टफोन है, जिसके अंदर आपको कंपनी ठीक ठाक फीचर्स प्रोवाइड कराने वाली है। बाकी दोस्तों इस स्मार्टफोन की प्राइस के बारे में बात की जाए तो दोस्तों इंडियन मार्केट के हिसाब से स्मार्टफोन का प्राइस लगभग तेरह से पंद्रह हजार रुपए के आसपास होने वाला है। बाकी दोस्तों आपको स्मार्टफोन कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं, और यदि आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक और शेयर जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।